चलिए अब आपको सीधा समरकंद लिए चलते हैं, जहां पर शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के तहत बड़ा आयोजन किया जा रहा है। Uzbekistan के समरकंद में SCO summit का आयोजन किया जा रहा है और ये तस्वीरें जरा आप देखिए किस तरीके से ये देश एक साथ नजर आ रहे हैं, शंघाई के सदस्य देश, और ये बेहद महत्वपूर्ण मीटिंग। और जिस तरीके से कहा भी जा रहा था, हाव भाव की चर्चा सबसे ज़्यादा होगी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हाव भाव क्या रहता है इस summit के दौरान, क्योंकि इसके बाद द्विपक्षीय वार्ताओं का दौर भी रहेगा और साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पुतिन से भी बात करेंगे, उनसे भी चर्चा की जाएगी, उनके साथ बैठक भी होगी, उनसे मुलाकात भी होगी इस बैठक के बाद। तो ऐसे में उस तस्वीर का सब इंतजार कर रहे हैं। हालांकि सस्पेंस इस बात को लेकर के बना हुआ है कि क्या शी जिनपिंग से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अलग से मीटिंग होगी, शहबाज शरीफ से क्या अलग से मीटिंग होगी। हालांकि SCO summit में पहुंचने पर पीएम मोदी का जोरदार स्वागत हुआ। Uzbekistan के राष्ट्रपति शौकत ने उनका स्वागत किया। एससीओ के सदस्य देशों का फोटो सेशन हुआ, सभी आठ देशों के प्रमुखों का फोटो सेशन हुआ। समरकंद में SCO summit का पहला सत्र खत्म हुआ है। पीएम मोदी ने summit में भारत का पक्ष रखा है। SCO summit 2023 की अध्यक्षता करेगा भारत। 2023 summit में सदस्य देशों को बुलाएगा भारत। तो SCO summit 2023 की अध्यक्षता भारत करेगा। 2023 summit में सदस्य देशों को बुलाएगा भारत। तो ये निर्णय लिया गया है कि 2023 summit में सदस्य देशों को भारत बुलाएगा, इसकी अध्यक्षता भारत करेगा। हालांकि अब इंतजार उन सस्पेंसेस को लेकर के बना हुआ है कि वो जो सस्पेंसेस हैं मुलाकातों को लेकर के किस तरीके से उनको लेकर के आगे तस्वीर साफ होती है और क्या रुख भारत का रहता है, क्योंकि वर्तमान स्थितियों में अगर हम देखें तो भारत सबसे मजबूत स्थिति में है। क्योंकि एक और तो जहां ये summit चल रहा है, जहां शंघाई देश आपस में चर्चा कर रहे हैं, मंत्रणा का दौर यहां पर जारी है, तो वहीं दूसरी ओर अमेरिका की टेंशन भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि ईरान की सदस्यता को लेकर भी इसमें फैसला लिया जा सकता है, ईरान को शंघाई का सदस्य बनाया जा सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो अमेरिका के तीन दुश्मन देश शंघाई का हिस्सा होंगे। तो ऐसे में अमेरिका की चिंता यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रही है, अमेरिका टेंशन में नजर आ रहा है और उसकी निगाहें इस पूरे summit पर टिकी हुई है। तो वहीं भारत को लेकर के ये summit अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि हम लगातार देख रहे हैं जब भी बड़ी चुनौतियां आई हैं भारत की भूमिका उतनी ही ज़्यादा बड़ी उभर कर सामने आई है। कोरोना के वक्त भी हमने देखा किस तरीके से भारत ने सबसे पहले वैक्सीन को ईजाद किया और उसके बाद हम लोगों ने सभी की मदद भी की। तो ऐसे में उस दौरान भी आप ये समझ सकते हैं कि भारत की भूमिका कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गई थी। सबसे पहले स्वदेशी वैक्सीन हमने बनाई और उसके बाद जब रूस और यूक्रेन के युद्ध की शुरुआत हुई तो बार बार यूक्रेन के द्वारा मदद की गुहार लगाई गई भारत से, तो वहीं दूसरी ओर पुतिन भी लगातार यही प्रतीक्षा कर रहे थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का क्या एक्शन होता है, उनका क्या रुख होता है। तो वही जब आज ये summit हो रहा है तो ऐसे में तमाम इन चुनौतियों के इतर या कहें कि कोरोना के बाद ये पहला इस तरीके से summit आयोजन हो रहा है, तो ऐसे में भारत का रुख और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और वहीं अगर पाकिस्तान की हम बात करें तो पाकिस्तान आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा है, ऐसे में उसको भी summit से उम्मीदें कई ज़्यादा है। पर भारत और पाकिस्तान के रिश्ते को लेकर क्या तस्वीर इस summit के बाद साफ होगी, इसको लेकर भी कई अटकलें बनी हुई है। शी जिनपिंग की अगर हम बात कर ले तो वर्तमान में चीन जिस तरीके से गीदड़ भपकी देते हुए नहीं बाज आ रहा था, पर वहीं भारत का दम देख करके, भारत की शक्ति को देखते हुए चीन ने भी अपने कदमों को पीछे किया है। हॉट स्प्रिंग्स की अगर हम बात करें तो वहां से चीनी सेना पीछे हटी है।
और कैसे लगातार जो।